हमें इसे मल्टीप्लाई करना है। अब यहाँ पे तीन नंबर्स हैं, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कोई भी दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करूँगा और फिर तीसरे को करता हूँ। अब कोई भी दो मल्टीप्लाई करने के लिए मैं सबसे आसान वाला मल्टीप्लाई करता हूँ ताकि मेरी मल्टीप्लिकेशन आसान हो जाए। ये देखने के लिए मैं सबके लास्ट डिजिट चेक करता हूँ, फाइव, नाइन और सिक्स। फाइव इंटू नाइन होगा फोर्टी फाइव, फाइव इंटू सिक्स होगा थर्टी, यानी जीरो से एंड करता है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स ट्वेंटी फाइव इंटू सिक्सटीन को, क्योंकि जीरो से एंड करता है, और फिर बाकी मल्टीप्लिकेशन करेंगे। तो ये कुछ ऐसे आ जाएगा। सॉरी, ये एस गलती से आ गया। अब सिक्स ट्वेंटी फाइव इंटू सिक्सटीन करते हैं, ये होगा six into five thirty, thirty का ज़ीरो यहाँ पे, थ्री इसके ऊपर। सिक्स इंटू टू होगा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस थ्री होगा फिफ्टीन, फिफ्टीन का फाइव यहाँ पे, वन इस सिक्स के ऊपर। सिक्स इंटू सिक्स होगा thirty six, thirty six plus one होगा थर्टी सेवन, सेवन यहाँ पे। अब थ्री की कोई जगह नहीं है तो वो घूम के यहाँ आ जाएगा, थ्री सेवन फाइव जीरो क्रॉस होगा। अब वन की बारी, one into five five, one into two two, one into six six, तो ये आ जाएगा ज़ीरो, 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 ज़ीरो ऐसे का ऐसे ही नीचे आ जाएगा। फाइव प्लस फाइव होगा टेन, टेन का एक ज़ीरो यहाँ पे और वन इस सेवन के ऊपर। One plus seven plus two, eight plus two होगा टेन, टेन का ज़ीरो यहाँ पे और वन इसके ऊपर, थ्री के ऊपर। वन प्लस थ्री होगा फोर, फोर प्लस सिक्स होगा टेन, तो इस टेन का एक ज़ीरो यहाँ पे और वन की कोई जगह नहीं है तो वो यहाँ पे आ जाएगा। तो ये आएगा टेन थाउजेंड, यानी ten thousand into two seventy nine, यानी ये आएगा टू सेवन नाइन और मेरे चार जीरोस, कुछ ऐसे।